हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi Chess Videos में। आज के इस वीडियो में मैं आपको मिखेल ताल की इमोर्टल गेम दिखाऊंगा जो कि खेली गई थी अगेंस्ट Bent Larsen इन 1965 और ये जो मैच था was a part of candidate semifinal. इस गेम में मिखेल ताल के वाइट पीसेस थे, उन्होंने गेम की शुरुआत की pawn to E four, pawn to C five Sicilian defence by Bent Larsen और यहाँ पे knight F three, knight C six and now pawn to D four. और ये है ओपन सिसिलियन जहाँ पे C capture D four, knight capture D four के बाद पॉन टू ई सिक्स और ये जाना जाता है Paulsen variation in Sicilian defence. यहाँ पे मिखेल ताल ने खेला knight C three, pawn to D six, bishop E three, knight to F six और अब आया पॉन टू एफ फोर। सो यहाँ पे वीडियो पोस्ट करके फर्स्ट ऑफ ऑल सोचो why pawn F four. Usually Sicilian defence में क्या होता है कि वाइट जो है वो लॉन्ग साइड कैसल करता है, ब्लैक शॉर्ट साइड कैसल करता है and this F four move जो है वो यूजुअली काफ़ी यूजफुल होती है अगर आपको किंग साइड जो अटैक करना है। तो इवन आप शॉर्ट कैसल करते हो फिर भी ये काफ़ी यूजफुल मूव है। तो यहाँ पे बेसिकली मिखेल ताल प्रिपेयर कर रहे हैं queen to F three followed by long castle और उसके बाद G four and G five and attacking black's king. यहाँ पे गेम में खेला गया बिशप टू ई सेवन और अब आया क्वीन टू एफ थ्री और यहाँ पे Bent Larsen ने शॉर्ट कैसल किया और मिखेल ताल ने लॉन्ग कैसल किया। और यूजुअल जो गेम होती है उसमें क्या होता है कि जो वाइट है वो शॉर्ट साइड अपने आई मीन किंग साइड जो है अपने पोन आगे मार्च करता है और ब्लैक के किंग पे अटैक करता है। ऑन द अदर साइड जो ब्लैक है वो ट्राई करता है कि वो जो क्वीन साइड है वो अपने पोन एडवांस करे और वाइट के किंग पे अटैक करे और उसके पास जो है हाफ ओपन सी फाइल भी है इसका वो इस्तेमाल कर सकता है। यहाँ पे खेला गया क्वीन टू सी सेवन जो कि क्वीन को हाफ ओपन सी फाइल पे प्लेस करे और यहाँ पे मिखेल ताल ने खेला knight B to D five, I sorry knight D to B five. और ये क्यों खेला गया वो आप सोचो यहाँ पे, क्योंकि क्वीन सीधी जा सकती है बी एट पे एंड देन जब वो ए सिक्स करेगा तो ब्लैक को टेम्पो भी दे रहे हैं और नाइट को अगेन वापस मूव करना ही पड़ेगा। बट यहाँ पे एक रीज़न है कि नाइट बी फाइव जो खेला गया उसकी वजह से क्वीन जब बी एट पे जाती है तो ये जो सेवन्थ रैंक है उसका प्रोटेक्शन वो लीव करती है। आई मीन सेवन्थ रैंक को अभी ज़्यादा डिफेंड नहीं कर पाती एंड दस ये जो बिशप है ई सेवन पे वो स्लाइटली अनडिफेंडेंट बन जाता है। और आगे चल के हम गेम में देखेंगे कि ये जो रीज़न है वो काफ़ी क्रिटिकल हुआ था आगे चल के गेम में। तो यहाँ पे गेम में खेला गया पॉन टू जी फोर और अब आया pawn to A six, now knight to D four back और अब आया knight capture D four, bishop capture D four और अब पॉन टू बी फाइव। और जो ब्लैक है वो खेलना चाहता है just like bishop B seven, rook C eight और पॉन टू बी फोर। यहाँ पे पॉन टू जी फाइव, नाइट पे अटैक है सो नाइट डी सेवन पे बैक और अब बिशप टू डी थ्री। और यहाँ पे वाइट ने अपना जो लास्ट पीस है वो डेवलप किया जो कि इनडायरेक्टली एच सेवन पे अटैक कर रहा है। यहाँ पे गेम में खेला गया पॉन टू बी फोर और अब आया brilliant sacrifice knight to D five और ये नाइट डी फाइव क्यों? एक्चुअली ये जो नाइट डी फाइव है वो पोजिशनल सेक्रीफाइस है। यहाँ पे पॉन कैप्चर डी फाइव के बाद जो कि गेम में खेला गया एंड पॉन कैप्चर डी फाइव, जो वाइट है उसको Half open sorry open E file मिलेगी। बट उससे पहले हम देखते हैं क्या होता है। In case knight D five के बाद जो ब्लैक है वो सेक्रीफाइस को रिफ्यूज़ करता है और कुछ और खेलता है। For example bishop to D eight, then हम खेल सकते हैं नाइट टू एफ सिक्स, जहाँ पे नाइट कैप्चर एफ सिक्स के बाद आएगा pawn capture F six, and अगर आप जी सिक्स खेलते हो देन सिंपली हम खेल सकते हैं pawn to E five and even यहाँ पे मैं आपको एक सिंपल लाइन दिखाऊंगा जो कि काफ़ी डेंजरस है। For example pawn to H five, then simply queen capture H five, pawn capture H five और अब rook to G one check, king H eight and now rook to G seven. और आप देख रहे हो कि चेकमेट जो है वो प्रिवेंट नहीं हो सकती। सो बेसिकली वाइट का अटैक जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहेगा अगर बिशप डी एट पे जाता है। सिमिलरली नाइट डी फाइव के बाद आप अगर आप सपोर्ट करते हो उसी बिशप को, देन यहाँ पे एक और ब्रिलियंट मूव आएगी that is pawn to E five. और अगर आप अब नाइट कैप्चर करते हो with pawn capture D five, then pawn to E six, F capture E six and now bishop capture H seven, वो तो brilliant move. And queen capture king capture H seven के बाद king to H five followed by queen capture on E eight is just winning for white. तो इसीलिए यहाँ पे नाइट डी फाइव के बाद मोर और लेस सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट करना ब्लैक के लिए फोर्स था। तो यहाँ पे pawn capture on D five, pawn capture on D five और अब आया pawn to F five, I mean black ने खेला यहाँ पे पॉन टू एफ फाइव और अब रुक टू ई वन, बिशप पे अटैक है, so rook to F seven and now pawn to H four, just pawn जो है Mikhail Tal आगे मार्च करते हुए यहाँ पे खेला गया bishop to B seven and now this move bishop capture on F seven sorry F five. और ये सिर्फ पॉन मारने की बात नहीं है, आई मीन यहाँ पे rook capture F five and rook capture E seven, तो this is not about just one pawn, क्योंकि यहाँ पे देखिए वाइट को एक पॉन मिला और अभी वो जो है जी सेवन पे अटैक भी कर रहा है। यहाँ पे पॉइंट ये है कि आपको सेवन्थ रैंक मिल रही है, तो यहाँ पे अगर आप ट्राई करते हो like rook F seven, then simply जो है रुक कैप्चर एफ सेवन आ जाएगा, किंग कैप्चर एफ सेवन और बाद में uh, जो है rook to E one is just winning for white, क्योंकि आप जो है मुझसे सेवन्थ रैंक यहाँ से ले नहीं सकती, आई मीन आपकी क्वीन जो है ई एट पे नहीं आ सकती। और कुछ अगर आप और ट्राई करते हो आ, से आप नाइट कहीं पे मूव करते हो, देन क्वीन एच फाइव जो है वो काफ़ी डेंजरस है, क्योंकि queen H five king G eight पे जाता है एंड सिंपली देन जो है आ, मेरा रुक ई सेवन पे आ जाएगा। तो यहाँ पे और क्या आप ट्राई कर सकते हो, you can try this move like king to queen to F eight E seven को ब्लॉक करने के लिए। देन यहाँ पे आ सकता है this queen to G four followed by ये queen to E six which is winning. I mean अगर रुक ई एट भी आता है देन ऑल्सो क्वीन जो है वो नाइट पे भी अटैक कर रही है। तो इन ऑल सेंस यहाँ पे जो वाइट की पोजीशन है काफ़ी अटैकिंग है, तो इसीलिए रुक जो है एफ सेवन पे वापस नहीं खेला गया। बट गेम का कंटिन्यूशन देखते हैं कि वहाँ पे क्या हुआ। तो F five rook E one and now rook F seven H four and जब ये सेक्रीफाइस आया।
Rook capture E seven. यहाँ पे ब्लैक ने खेला knight to E five, queen पे अटैक है। सो अगर आप सिंपली क्वीन मूव करते हो देन मेरी क्वीन जो है वो एफ एट पे आ सकती है, जहाँ पे वो रुक पे अटैक कर सकती है। और दूसरी बात ये है कि बिशप का रास्ता जो है ऑलरेडी नाइट ब्लॉक कर रही है, so now rook capture G seven is not possible. तो यहाँ पे Mikhail Tal ने खेला queen to E four attacking the rook और अब आया क्वीन एफ एट। तो अब pawn capture on E five. So अगर आप मेरा रुक मारते हो तो then I also capture your rook, और जहाँ पे वाइट की पोजीशन अच्छी रहेगी मैं आपको दिखा देता हूँ। एक्स एक्स और आप खुद देख लो यहाँ पे जो वाइट है वो दो पॉन आगे है। आई मीन अगर पॉन कैप्चर आता है then I can also play this just pawn capture और even queen capture, it's fine. But यहाँ पे क्वीन कैप्चर ई सेवन की जगह पे ब्लैक ने खेला रुक टू एफ फोर और अब queen to E three, again the same thing. अगर आप कैप्चर मेरा रुक करते हो then I can also capture your rook, और अगर अब आप उसे रुक कैप्चर बिशप करते हो then I can simply just capture this bishop on B seven. और जहाँ पे अभी आपका रुक हैंगिंग है और आप पोजीशन देखो तो वो जो है वाइट के पास दो एक्स्ट्रा पॉन है, तो in fact this is a winning position for white. तो इसीलिए गेम में क्या हुआ कि यहाँ पे खेला गया rook to F three and here comes queen E two, और अब जो है rook against F two is possible नहीं है। सो आपको अभी जो मेरा रुक है वो मारना ही पड़ेगा। So queen capture E seven, queen capture F three and now D capture E five. Now rook E one, pawn को पिन किया, तो अब rook to D eight, rook capture on E five, queen पे अटैक है और अब आया क्वीन डी सिक्स। और यहाँ पे Mikhail Tal ने एक छोटी सी ट्रिक्स यूज़ की and that is queen to F four threatening this move. तो बिशप कैप्चर डी फाइव आता है, then rook E eight is simply winning. तो यहाँ पे खेला गया rook to F eight attacking the queen, और अब क्वीन टू ई फोर और पॉन टू बी थ्री। तो क्वीन जो है उसको बी फोर स्क्वायर मिला इन केस रुक एफ एट और वो सब चेक करते हैं। देन यहाँ पे A capture B three and now rook to F one check, king to D two, और अब आया टू बी फोर चेक। और यहाँ पे शायद लार्सन होप कर रहे थे कि वो bishop C three, then simply queen capture, rook capture and bishop capture. Still white की पोजीशन अच्छी है बट ये ऑपोजिट कलर बिशप जो है बोर्ड पे है, तो there are might chances for draw. But यहाँ पे Mikhail Tal ने खेला पॉन टू सी थ्री और अब क्वीन एक्शन जो है वो पॉसिबल नहीं है, तो क्वीन गई डी सिक्स पर back. Now bishop to C five, this is brilliant sacrifice. इसलिए क्योंकि अब क्वीन जो है वो एक्चुअली ई सिक्स स्क्वायर का प्रोटेक्शन वो लीव कर दे। तो अब और अगर कुछ और खेलते हो, यहाँ पर आप queen I mean bishop capture नहीं करते और कुछ भी खेलते हो then rook E eight is just winning. तो queen capture C five is force और अब आया रुक टू ई एट। तो अगर आप क्वीन एफ एट खेलते हो then I am just winning with rook capture F F eight, but यहाँ पे आया rook to F eight and now queen E six check, king H eight. और आपको लग रहा है ये क्या कर रहे हो, ये यहाँ पे अभी भी rook capture F eight then queen capture F eight, तो फिर आपने सेक्रीफाइस दिया ही क्यों? और अभी जो है एक चेक भी पॉसिबल है, that is queen to F two. So शायद ये तो ब्लैक के लिए विनिंग है, बट इनफैक्ट यहाँ पे काफ़ी बढ़िया बैक रैंक कॉम्बिनेशन आ रहा है क्वीन एफ सेवन। और यहाँ पे अब Bent Larsen ने एक्चुअली रिज़ाइन कर दिया था। आइडिया यह है कि यहाँ पे आप कुछ भी खेलो, वाइट इज़ जस्ट विनिंग. कि मेरी थ्रेट है simply queen capture on F eight या फिर rook capture on F eight and checkmate. और अगर आप एच सिक्स खेलते हो then I can simply play pawn to G six और अगेन द सेम थ्रेट. तो यहाँ पे only move seems is queen capture on D five, इसके बाद क्वीन कैप्चर डी फाइव और आप बिशप कैप्चर डी फाइव भी नहीं खेल सकते, अदरवाइज सिंपली जो है रुक एफ एट और ये पोजीशन है वो वाइट के लिए विनिंग है। आई मीन बिशप बैक जाना पड़ेगा एंड then just मैं जो है अपने पॉन कोशिश करता जाऊँगा and this is just winning. और एल्सो आप ट्राई कर सकते हो कि रुक कैप्चर ई एट, बट जिस केस में मैं simply queen capture B seven खेलूँगा और यहाँ पे मेरे पास क्वीन है against the rook, so definitely ये पोजीशन भी जो है वो वाइट के लिए विनिंग है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको गेम? मुझे आशा है कि मेरी गेम जो है आपको काफ़ी पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। और दोस्तों एक और रिक्वेस्ट है कि जितने भी हो सके मेरे वीडियो को शेयर कीजिए। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।